डियर फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं मैं आज की वीडियो नंबर 14 द्विविधोपकर्मणीय अध्याय। इससे पहले के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि लंघन और बृंहण चिकित्सा है वो कैसे होते हैं, इनके क्या सब टाइप्स होते हैं। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो। अति बृंहण में हमने रोग पढ़ लिया, अब चिकित्सा किस तरह से होती है वो देखते हैं। तत्र मेदो अनिल श्लेष्म नाशनम सर्वमिश्यते कुलत्थ जूर्ण श्यामा यव मुद्रक मधुदक। कुलत्थ का यूज करना है आपको, जूर्ण जवार श्यामा एक टाइप का अन्न का टाइप होता है, यव जौ मुदक मूंग की दाल और मधुदक यानी एक शरबत का टाइप है, मधुहनी का शरबत, ठीक है, इनका यूज करना है। मस्तु का दंडा हत अरिष्ट यानी मस्तु जो है तक्र, दंडा मतलब तक्र, छाछ का पानी, इनके अरिष्ट का यूज करना है। चिंता करनी है, शोधन, विभिन्न प्रकार के शोधन कार्य और जागरण और रात्रि में जागरण। उसके अलावा मधुना त्रिफलाम लिहाद गुड़ुचिम अभ्याम घनम, मधु के साथ त्रिफला लेनी है और गुड़ुची और हरितकी को चाटना है, ठीक है। उसके अलावा रसा अंजन से महत पंचमूल से गुगलू, रसांजन का प्रयोग पंचमूल का प्रयोग गुगलू के साथ। यहाँ जो पंचमूल है वो पंचमूल भरत पंचमूल के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। देखो दशमूल में दो होती है, एक वृहत पंचमूल लघु पंचमूल। यहाँ जो पंचमूल है वृहत पंचमूल है, उसमें कौन कौन से आए थे? बिल्व अग्निमंत शोनाग पाटला गंभारी। शिलाजीत प्रयोग है स अग्निमंत रसो, शिलाजीत का प्रयोग अग्निमंत के साथ, ठीक है। विडंग नागरम क्षार है, विडंग नागर क्षार का प्रयोग काल लोह रजो मधु, ठीक है। क्षार कौन से हैं? यवक्षार यूज करना है, काल लोह रजो यानी रज कृष्ण लोह का भस्म मधु के साथ, यव आमलक चूर्णम च योगो अतिशय, और आमलक और यव का चूर्ण लेना है। ध्यान रखना है जितने भी बृंहण की चिकित्सा में या संतर्पण जन्य रोग आएंगे उसमें त्रिफला तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, त्रिफला हर जगह आएगा ही आएगा, ठीक है। अन्य औषध कौन कौन सी है बात करते हैं। व्योषक कटवीर विवर शिग्रु विडंग अतिविषा अस्थिर, यानी व्योष त्रिकटु, त्रिकटु में तीन द्रव्य आते हैं, सोट मरीच पिपली। उसके अलावा शिग्रु, ठीक है, विडंग अतिविषा स्थिरा, हिंगू सोवर्चल, ठीक है, हिंगू आ गया हमारे पास, सोवर्चल आ गया, सोवर्चल एक लवण का टाइप है। Then यवानी, उसके बाद हमारे पास आएगा धान्य धनिया और चित्रक। निशे, निशे पर्याय होता है हरिद्रा का, हल्दी का, ठीक है। ब्रह्मत्य हपुष, हपुषा पाठा मूलम च के अम्बुकात, इनके छोटी कटेरी, ठीक है। ऐसा चूर्ण मधुग्रहत तेलम च सदृशम, इनके योग को मधुघृत तेल के साथ लेना है। सक्तुबी षोडश गुण युक्तम पीतम निहंति तत् अति स्थौल्य अधिकांश सर्वान रोगांश तदिमान। यानी कहने का मतलब है, करना क्या है कि जो ये निश्चय वाली लाइन है उसमें हमको ये करना है कि आपको यहाँ से लेके कि निश्चय व्रत्य हपुषा इन श्लोक में, यानी पाठा छोटी कटेरी पाठा, ये जो सारे हैं इनको चूर्ण बनाकर ये जो सारे द्रव्य दिए हुए ना ऊपर, इन सभी का चूर्ण बनाना है। देन उसमें दो भाग मधु, दूसरा भाग मधु, तीसरा भाग घृत और चौथा भाग तेल, ये मिला के इन चारों भागों का सोलह गुना जो, ठीक है, उसका सत्तू मिलाकर मंद पीने से अतिस्थौल्य के रोग नहीं होते हैं, ठीक है। वैसे इतना कोई आपको पूछेगा नहीं, आपको मेन मेन द्रव्य याद रहने से किस अनुपात में क्या मिलाना है वो नेसेसरी नहीं है। ये ध्यान रखना कि मधु, घृत और तेल के साथ इस चूर्ण को देना है, ठीक है। और सोलह गुना आपको पानी मिला के सत्तू बनाना है, ठीक है। हृदय रोग, कामला, श्वित्र, श्वास, कास, गलग्रान, बुद्धि, मेधा, स्मरण करते हैं नेगस्य दीपन। हृदय रोग, कामला, श्वित्र एक कुष्ठ का टाइप है, श्वास, कास और गलग्रह ये जो रोग है इनमें उपयोगी है। बुद्धि, मेधा और स्मृति इनको बढ़ाता है। आग्नेय से दीपना और अग्नि को दीप्त करता है, ठीक है, डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाता है। अब बात करते हैं अतिलंघन से कौन से रोग उत्पन्न होते हैं। तो अतिकाश्य भ्रम कास तृष्णा अधिक रोचम। अतिकृष्ट यानी अत्यंत दुर्बलता हो जाती है, भ्रम यानी चक्कर आना, कास कफ हो जाना, ठीक है। कास जो है अति भ्रमण से भी उत्पन्न होता है और अति लंघन से भी उत्पन्न होता है, बहुत ध्यान रखने योग्य बात है। तृष्णा प्यास अधिक लगती है, अरुचि उत्पन्न हो जाती है, स्नेह अग्नि में श्रोत्र शुक्र ओज से शुद्ध स्वर, यानी स्नेह शरीर की जो अग्नि है, निद्रा, दृष्टि, श्रोत, भूख और स्वर, इन सब का क्षय हो जाता है यानी कम हो जाती है। बस्ती हन मूत्र जत्रो पाश रुजा ज्वर, यानी बस्ती में, हृदय में, मूर्धा, उरु, त्रिक और पाश, इनमें रुजा होती है, ज्वर होता है, ठीक है। रुजा मतलब विभिन्न प्रकार की पीड़ाओं के लिए आया है, ठीक है। प्रलाप ऊर्ध्व अनिल ग्लानि नीच छर्दी पर्व अस्थि वेदनम। प्रलाप, प्रलाप मतलब बिना फालतू कुछ भी बोलना, इररिलेवेंट टॉक। ऊर्ध्व अनिल वायु ऊपर की तरफ आ जाती है, ठीक है। ग्लानि यानी डिप्रेशन, बिना वजह कुछ ना कुछ सोचते रहना, है ना। छर्दी वॉमिटिंग हो जाती है। पर्व भेद जो जॉइंट्स है हमारे उनमें विभिन्न प्रकार की वेदना होती है। अस्थि भेद अस्थियों में विभिन्न प्रकार की वेदना होती है, ठीक है। वर्चो मूत्र ग्रहात जायन्ते अनिल लंघनात्, जो ये मल मूत्र इनका अवरोध हो जाते हैं, ठीक तरह से पास नहीं हो पाते, ये सब अतिलंघन से उत्पन्न हो गए हैं। स्थूल सा से कृशता श्रेष्ठ है, ऐसा क्यों? काश्य वे वरम स्थूल्यात न ही स्थूल से भेषजम ब्रह्मणम लंघनम वा अल्पम मेघरो विजत। स्थूलता से कृशता श्रेष्ठ होती है क्योंकि स्थूलता की औषधि नहीं है, औषधि है लेकिन जो अति स्थूलता वो ज्यादा कष्ट देने वाली होती है कृशता की अपेक्षा, ठीक है। अति स्थूल के लिए ब्रह्मण या लंघन कोई भी चिकित्सा पर्याप्त नहीं है, यानी अति स्थूल के लिए बहुत ज्यादा चिकित्सा हमको करनी पड़ती है, ठीक है। और इसके लिए मेद, अग्नि और वात को जीतने वाली चिकित्सा चाहिए, यानी इसके लिए मल्टीपल फैक्टर्स हमको कंट्रोल में करने पड़ते हैं जब जाके ये चिकित्सा होती है। मधुर स्निग्ध सौहित्य शोकनेन च नश्यति कृषिमा स्थाविमायत विपरीत निषेवण, यानी मधुर स्निग्ध द्रव्य को तृप्ति प्रिय सेवन करने से और परिश्रम न करने से कृशता नष्ट हो जाती है। यानी लगातार आप मधुर स्निग्ध द्रव्य, घी, दूध, ये सब का यूज़ करें, रसायन द्रव्यों का प्रयोग करें तो इनको लगातार यूज़ करेंगे और परिश्रम न करें, कोई भी काम नहीं करेंगे। काम न करने से मतलब जो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल की बात है तो उससे कृशता नष्ट हो जाती है, लेकिन स्थूलता को जीतने के लिए कटु तिक्त कषाय के रस वाले रूक्ष अन्न और औषधि के सेवन से नष्ट होता है। ठीक है, तो अगर स्थूलता को जीतना है तो स्थूलता बढ़ती तो मधुर लवण से कफ बढ़ेगा, स्थूलता बढ़ जाएगी। तो इनको नष्ट कौन से, इनके ऑपोजिट कटु तिक्त कषाय रस वाले रूक्ष अन्न से ये नष्ट होता है। ठीक है, कृशता की चिकित्सा बात करते हैं। योज्यत ब्रह्मणम तत्र सर्वपान अशभेषजम अचिंत्या हर्षणेन दुर्व संतर्पेण च स्वप्न प्रसंगश्च कृशो वराह इव पुष्यति। ये जो स्वप्न प्रसंग है वराह इव पुष्यति वाली लाइन है चरक संहिता में भी ऐसी कैसी आई है। तो कृशता की चिकित्सा के लिए क्या करना है, अन्न पान और औषध सभी ब्राह्मण गुण वाले हो, यानी हमको जो उनको मेडिसिन दे रहे हैं और जो अन्न पान दे रहे हैं वो सभी ब्राह्मण गुण वाले हो। चिंता नहीं करने से, प्रसन्न रहने से, संतर्पक कारक द्रव्यों का प्रयोग करने से और अच्छी तरह से निद्रा लेने से वह व्यक्ति सुअर के समान पुष्ट हो जाता है। तो ये वराह के समान जो पुष्ट होने की ये जो बात है ये किसमें आई है, कृशता की चिकित्सा में ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, न ही मांस समम किंचित व्रत्वकर्तम मासाद मासम मासेन संव्रता विशेषता। मांस के समान कोई भी द्रव्य शरीर का भ्रमण नहीं करता। ये पदार्थ विज्ञान का प्रिंसिपल है कि सामान्य से सामान्य की वृद्धि। तो मांस मांस की वृद्धि करता है। तो मांस खाने वाले सिंगादि पशुओं का मांस मांस न खाने वाले की अपेक्षा विशेष भ्रमणकारक होता है, क्योंकि मांस खाने से सिंगादि मांस अधिक पशु। वह जानवर जो दूसरों का मांस खाते हैं उनका मांस वो जानवर जो फल पत्ती खाते हैं उनके मांस की अपेक्षा अधिक गुरु होता है, भ्रमणकारी होता है, उससे भ्रमण अच्छी तरह होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं स्थूल और कृश की चिकित्सा में भेद। गुरु च अपतर्पणे स्थूले विपरीत हिते कृशम यव गोधूम उभयस्थ योग्य हित कल्पना। स्थूल व्यक्ति में हमको गुरु और अपतर्पण कारक आहार देने हैं, ठीक है, और कृश में हमको लघु और संतर्पण आहार देने हैं, ये ध्यान रखना है। स्थूल में गुरु और अपतर्पण देने हैं और लघु में, कृश में लघु प्लस संतर्पण। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, आपको ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, अब हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि गुरु और अपतर्पण देना स्थूल में और कृश में लघु और संतर्पण देना ऐसा इसलिए क्योंकि अति स्थूल व्यक्ति जो होते हैं, विमर्श में सेकंड पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन में दिया हुआ है कि अति स्थूल व्यक्ति उनकी जठराग्नि तीव्र होती है, डाइजेस्टिव पावर ज़्यादा होती है, तो उन्हें गुरु और अपतर्पण आहार देना है ताकि उनको जो खाना मिलेगा वो उनका धातु का पोषण करने वाली ना हो लेकिन शोषण करने वाली हो। यानी गुरु से क्या होगा, उनका पोषण तो मिल जाएगा है ना, लेकिन उनका शोषण करने, अपतर्पण से उनका शोषण आ जाएगा। तीव्र अग्नि क्या है, गुरु आहार को पकाती है और अपतर्पण कर रहा है, मेद का शोषण करती है। ठीक है, इस वजह से कृश व्यक्ति में हमने कहा लघु प्लस संतर्पण क्यों, क्योंकि लघु होते हुए भी वो रसादि धातुओं को तृप्त करें। तो ये प्रिंसिपल है इसके पीछे का। तो बात करते हैं दोष गत्या रिच्यन्ते ग्राही भेदाति भेदत और उपकर्मा न ते द्वित्वद्विता अपि गदाइव यानी वातादि दोषों की गति के कारण अति प्रवृत्ति निकलने पर ग्राही रोकने वाला और अप्रवृत्ति नहीं निकलने पर भेदन चिकित्सा देता है। किंतु उपक्रम चिकित्सा दो लंघन भ्रमण से अधिक नहीं होते। इस प्रकार रोग भी अन्य होने पर साम और निराम से अधिक नहीं होते। कहने का मतलब अगर दोषों की अति प्रवृत्ति दोष अति मात्रा में निकलने तो ग्राही औषधि देनी यानी उनको रोकने वाली औषधि नहीं है, और कोई भी दोष निकल नहीं रहा तो फिर भेदन देना ताकि वो निकल जाए। लेकिन कोई सी भी चिकित्सा हो, किसी भी टाइप की चिकित्सा हो, उनका बेस लंघन या ब्रह्मण से बड़ा नहीं होता, यानी उनका बेस लंघन और ब्रह्मण पे आधारित होता है, ठीक है। उसी प्रकार रोग कितने टाइप के जाएं, कितने ही टाइप की व्याधि या डिजीज हो जाए किसी से रिलेटेड, लेकिन वो साम और निराम उनका बेस होता है, ठीक है। साम और निराम अल्टीमेटली उनका बेस साम निराम होता है और अल्टीमेटली चिकित्सा का जो बेस होता है वो लंघन ब्रह्मण होता है। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। इस आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस करा कि अति ब्रह्मण की चिकित्सा में हम कौन-कौन से विभिन्न प्रकार के औषधीय योग का प्रयोग करते हैं। उसके बाद हमने अति लंघन से उत्पन्न रोगों की बात करी। फिर उसके बाद हमने बात करा कि स्थूलता से कृशता श्रेष्ठ क्यों है। फिर हमने बात करी कृशता की चिकित्सा के बारे में। फिर मांस की प्रधानता ब्रह्मण में क्यों होती है, स्थूल और कृश की चिकित्सा में क्या भेद होता है। उसके बाद हमने डिस्कस करा वातादि दो, जो भी चिकित्सा के बेस क्या है और दोषों का बेस क्या है उसके बारे में। Thank you.